हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। और हम कर रहे हैं Dsssb की तैयारी Tgt social science के लिए। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो मैं आपको बता दूँ कि आ, मैं Tgt social science के बारे में इसमें वीडियो अपलोड करूँगा, different subject like history, geography. तो हमने इसमें ऑलरेडी सौ क्वेश्चन कर चुके हैं, mcq बेस्ड क्वेश्चन कर रहे हैं। इसके अलावा मैं लेक्चर बेस्ड वीडियो भी इसमें अपलोड करूँगा, तो आप बनी रहिए मेरे साथ। तो कहिए, आइए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं, जीत की तरफ अपने कदम बढ़ाते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, भारत में कुल सिंचित क्षेत्र कितना है जहाँ पे मतलब एग्रीकल्चर एक्टिविटी की जाती है? तो 55%। किस देश में यूरेनियम का सबसे सर्वाधिक भंडार है? तो वो ऑस्ट्रेलिया है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना में नहीं मिलती है? तो सोन नदी, बाकी केन, बेतवा और चंबल, ये तीनों ही नदियाँ आपके किसमें मिलती है? यमुना नदी में। गंडक सिंचाई परियोजना किन प्रदेशों का एक संयुक्त प्रयास है? तो उत्तर प्रदेश एवं बिहार का, और बिहार जहाँ की कैपिटल झारखंड, यूपी की आपके लखनऊ। और सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य भी है यूपी, लगभग तेईस करोड़ की जनसंख्या। और आदित्य योगीनाथ वर्तमान में भाजपा जनता पार्टी के सीएम, सर्वाधिक लोकप्रिय सीएम का आ, उनको मेडल मिला है। सूर्य का दीप्तमान आमुख जिसे हम कहते हैं कहलाता है, तो इसको प्रकाश मंडल कहते हैं। नर्मदा के अतिरिक्त कौन सी दूसरी नदी अमरकंटक से निकलती है? तो वो है सोन नदी, अमरकंटक से जो नर्मदा की। और नर्मदा और जो ताप्ती है वो किधर की तरफ हमारे बहती है? ये आपके बहती है दोस्तों, ये आपके पश्चिम की तरफ बहती है, इधर की तरफ। बाकी ज़्यादातर भारत की नदी बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी जो इधर को है, यहाँ पे गिर जाती है। तो आगे देखते हैं, भारत में सर्वाधिक और सबसे महत्वपूर्ण मिट्टी का समूह है जलोढ़ मिट्टी, जिसको एलुवियल सॉइल भी कहते हैं। हरित क्रांति का लाभकारी लाभकारी वरदान किन प्रदेशों आ, की विशेष फसलों के लिए है? तो आपको बता दूं फ्रेंड्स, ये जो फसल है ये गेहूं और तो फ्रेंड्स गेहूं और चावल के लिए है ये, जो हरित क्रांति आई थी हमारे 1960 और 70 के दशक में। जनगणना 2011 के अनुसार ग्रामीण भारत की आबादी है लगभग तिरासी दशमलव तीन करोड़। भारत के किस तटवर्ती शहर में सबसे लंबी समुद्र पुल अवस्थित है? तो ये मुंबई में ही है, ठीक है। और फ्रेंड्स आपको बता दूँ कि वर्तमान में भारत जनसंख्या के मामले में विश्व में प्रथम स्थान पर है, लगभग 143 करोड़ के आसपास हमारी जनसंख्या है। भारत किस राज्य में के किस राज्य में सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है? तो ये आपके गुजरात में है। भारत के आ, किस राज्य में गेहूँ का सर्वाधिक उत्पादन होता है? यूपी में। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को। Every year we celebrate world Environment day on five June. निम्नलिखित में से कौन सा देश नींबू का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो इसका सही आंसर है भारत। वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारत में नहीं है? ब्यास नदी भारत में, रावी नदी, चिनाब नदी और इसका सतलुज सही आंसर है, सतलुज। खरीफ ऋतु की फ़सलें हैं चना, मटर और मसूर। और खरीफ को फ्रेंड्स मानसूनी फ़सल भी कहा जाता है। मानसून के आगमन आगमन पर इनको बोया जाता है और नवंबर दिसंबर में इनको काट लिया जाता है। तो चना, मटर, मसूर। इसके अलावा फ्रेंड्स हम करते हैं आगे। धान के लिए सर्वाधिक उपजाऊ भूमि कौन सी है? तो जलोढ़ भूमि, ठीक है। और जलोढ़ भूमि धान के लिए सबसे उपजाऊ है। भारत की प्रमुख खाद्यान्न फ़सल है चावल। किस प्रदेश को धान का कटोरा कहा जाता है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर आपका आ, धान का कटोरा किस प्रदेश को कहा जाता है? तो इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है, इसको एक बार आ, सही कर लेना है, बाद में देखते हैं। धरातल पर मापी गई, इसमें एक और क्वेश्चन आता है कि चावल की तीन फ़सलें कौन से राज्य में? तो पश्चिम बंगाल में आ, अमन, बोदो और एक और है ओश, अमन और बो, बोदो, तीन फ़सलें जो है वो धान की उगाई जाती है पश्चिम बंगाल में। एनसीईआरटी का क्वेश्चन था। धरातल पर मापी गई क्षैतिज दूरियों, कोणों एवं ऊंचाइयों मानचित्र पर प्रदर्शित करने की कला को कहा क्या जाता है? तो इसको धरातल प्रदर्शन कला नहीं, इसको कहा जाता है मानचित्र कला। ठीक है फ्रेंड्स, और इसका धान का कटोरा सही आंसर है छत्तीसगढ़। भारत में सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, जिसको हैली नेशनल पार्क भी कहते हैं, और उत्तराखंड के नैनीताल जिले में है। और उत्तराखंड की स्थापना उत्तर प्रदेश से विभाजन के बाद हुई थी सन 2000 में। नौ नौ नवंबर को वो अपना उत्तराखंड दिवस मनाते हैं। और मेरा गृह राज्य भी उत्तराखंड है फ्रेंड्स, पौड़ी गढ़वाल से हूँ मैं। और उत्तराखंड में आपके तेरह डिस्ट्रिक्ट हैं, जिसमें से तीन मैदानी इलाके हैं, हरिद्वार, देहरादून और उधम सिंह नगर, और बाकी टिहरी गढ़वाल, पौड़ी गढ़वाल, बागेश्वर, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग, चमोली इत्यादि डिस्ट्रिक्ट किसमें आते हैं? चंपावत, वो सारे हैं पहाड़ी डिस्ट्रिक्ट। सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा कब आता है? तो सूर्य ग्रहण में। निम्न में से रबी की फ़सल कौन सी है? चना। रबी की फ़सल के बारे में आपको बता दूँ फ्रेंड्स, नवंबर दिसंबर में बोई जाती है और इसके अलावा अप्रैल में जिस टाइम गर्मी की शुरुआत होती है उस टाइम पे इसको काट लिया जाता है। और मुख्य फसल रबी की फ्रेंड्स आपको बता दूँ गेहूँ है। मुख्य फसल जो रबी की है वो सबसे मेन है गेहूँ, चना। बाकी कपास, कपास खरीफ फसल है, पटसन और मूंगफली। पटसन के आपके बारे बारे में आपको फ्रेंड्स एक थोड़ा फैक्ट बता दूँ कि जब भारत का विभाजन हुआ, बांग्लादेश अलग हो गया, हमारा पाकिस्तान अलग हो गया, विभाजन सॉरी, सबसे पहले पाकिस्तानी अलग हुआ था, उसी में बांग्लादेश चले गया था। तो बांग्लादेश वाला जो इलाका है उसमें पटसन वाला बहुत सारा क्षेत्र बांग्लादेश के पास चले गया, ठीक है, मतलब जिसको हम पूर्वी पाकिस्तान कहते थे। निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे छोटा महासागर है? तो आर्कटिक है, सबसे बड़ा तुम्हारा प्रशांत महासागर है और हिंद महासागर के नाम पर हमारे देश का नाम हिंदुस्तान पड़ा। निम्न में से कौन सा राज्य महाराष्ट्र की सीमा पर है? तो ये गुजरात है। कौन सा है? गुजरात। और फ्रेंड्स आपको बता दूँ, पहले गुजरात और महाराष्ट्र एक ही राज्य थे। 1966 में, आ, आ, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 1966 में एक बार आप देख लीजिए, ये दोनों राज्य अलग-अलग भाषा के आधार पर अलग-अलग राज्य बनाए। इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि 1953 में पहली बार आ, कौन सा राज्य भाषा के आधार पर, वो है आंध्र प्रदेश, ठीक है। तेलुगु भाषी आंदोलन चला था, श्रीराम श्रीरामुलु पुट्टू ने आंदोलन करा था, आम आम आमरण अनशन करा था उन्होंने तिरपन या साठ दिन का। तो उसके बाद आंध्र प्रदेश राज्य की स्थापना हुई थी। बाद में भाषा आयोग भी बना था 1956 में। आ, केसर का सर्वाधिक उत्पादन निसंकोच जम्मू कश्मीर में होता है। वर्तमान में जम्मू कश्मीर आपको बता दूँ फ्रेंड्स, वर्तमान में जम्मू कश्मीर एक है, आ, क्या है, एक आपका जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी है। टोटल यूनियन टेरिटरी केंद्र शासित प्रदेश भारत में आपके फ्रेंड्स आठ हैं और हमारे राज्य भी अट्ठाईस हैं, तो दोनों के पीछे एट एट आ रहा है। इसके अलावा हमारे जो सबसे बड़ी जो यूनियन टेरिटरी है वो लद्दाख है, फिर दूसरे नंबर पर जम्मू कश्मीर है। और इसके अलावा मैं आपको बता दूँ कि जहाँ पे विधानसभा है वो है आपकी दिल्ली और पुडुचेरी, और जम्मू कश्मीर में विधानसभा थी लेकिन इसको निरस्त करा जा रहा है अभी। निम्न में खरीफ की फसल कौन सी है? चावल। चावल कैसी फसल है फ्रेंड्स? खरीफ की फसल है, तो ये ध्यान रखना आपको। कैंटूर विधि से खेती कहाँ की जाती है? पठा पहाड़ों पर। फसल चक्र किसे कहते हैं? विभिन्न फसलों की क्रमिक कृषि को, इसी को ही क्या कहते हैं? फसल चक्र कहते हैं। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है, तो ये सहारा मरुस्थल जो डे, सहारा डेजर्ट है, ठीक है, ये आपके अफ्रीका महाद्वीप में है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है, आपको ध्यान रखना है। और 11 देशों जैसे चाड, मिस्र, ठीक है, इत्यादि 11 देशों से, जिसके बारे में आपके एनसीईआरटी क्लास सिक्स या सेवन में लिखा गया है कि सहारा रेगिस्तान कितने देशों से घिरा है, तो 11 देशों से, ठीक है। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, ये आपको ध्यान रखना है। विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक बीमारी होती है। तो फ्रेंड्स आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर प्रदेश में बहती है? तो घाघरा नदी, ये ध्यान रखना आपको, घाघरा नदी उत्तर प्रदेश में बहती है। और रावी, सतलुज, ब्यास, चिनाब और झेलम, इन पाँच नदियों के आधार पर पंजाब का नाम पंजाब पड़ा है। पंज जाब, पाँच जाब मतलब होती है नदियाँ, पाँच जाब, तो ठीक है, आपको ध्यान रखना है। कौन सी गैस वायुमंडल के ओजोन परत, ओजोन स्तर को अपघटित करती है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है, जो हमारा ओजोन लेयर है, उसका क्षरण कर देती है, उसमें छेद कर देती है। गैस एजेंसी और क्लोरोफ्लोरोकार्बन या गैसें हम कह सकते हैं फ्रिज से, एसी से, इन सबसे चलाने से होती है। गैस एजेंसियों द्वारा सिलेंडर के ओजोन स्तर को अपघटित करती है तो वो है द्रव। आगे देखते हैं, यदि पृथ्वी का अक्ष झुका नहीं होता तो सूर्य की किरणें केवल लंबवत पड़ती है तो यह भूमध्य रेखा पर। तो फ्रेंड्स भूमध्य रेखा पर ध्यान रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह नहीं है? शनि भी ग्रह है, सैटर्न, बृहस्पति सबसे बड़ा ग्रह है, बुध सूर्य के सबसे पास वाला ग्रह है और सूर्य जो है ग्रह नहीं है, ये उपग्रह है, ठीक है, नेचुरल उपग्रह है। और सभी ग्रह जितने भी आठ ग्रह हैं ये सभी सूर्य की परिक्रमा करते हैं पश्चिम से पूर्व की तरफ। नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर है? कृष्णा नदी पर। और जो नागार्जुन सागर डैम है वो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बॉर्डर पर है, कृष्णा रिवर पर। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य उत्तर प्रदेश की सीमावर्ती राज्य है? तो राजस्थान, बिल्कुल राजस्थान। तो राजस्थान राजाओं का स्थान कहते हैं। और भारत में जन भारत में भूमि के आधार पर अकॉर्डिंग टू Geography सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान, ठीक है। जैसलमेर, उदयपुर, जयपुर और बहुत ही सुंदर जगह है राजस्थान। तो कभी वक्त मिले तो जाइए राजस्थान। भारत का कौन सा प्रदेश रबड़ का सबसे अधिक उत्पादन करता है? तो केरल करता है सबसे अधिक उत्पादन रबड़ का, केरल। और राजधानी है तिरुवनंतपुरम, ठीक है। वायुमंडल में ऑक्सीजन की और केरल की साक्षरता दर सबसे अधिक है। इसके अलावा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में भी वो पहले स्थान पर है भारत में। वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा 21% है और 78% आपके नाइट्रोजन पाया जाता है। फैलिन क्या है? अक्टूबर दो हज़ार तेरह में बंगाल की खाड़ी में उठा चक्रवाती तूफान, तो ये याद करने की ज़रूरत नहीं है। उत्तर प्रदेश में लायन सफारी कहाँ पर बन रही है? इटावा डिस्ट्रिक्ट में, इटावा, मैनपुरी पास पास में जिले हैं, इटावा, मैनपुरी। इसके अलावा मैं आपको एक और फ्रेंड बता दूँ कि जो ग्रेटर नोएडा और नोएडा है, यहाँ से यूपी गवर्नमेंट को सबसे ज़्यादा रेवेन्यू टैक्स जाता है, क्योंकि यहाँ पे एमएनसी कंपनी है और बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियाँ यहीं पे इस्टेब्लिश है। इसके अलावा यहाँ पे आ, मेट्रो आ, कह सकते हैं कि एक बहुत ही अच्छा मेट्रो सिटी है, आ, किसका? यूपी का नोएडा। तो यहाँ से रेवेन्यू बहुत जाता है यूपी गवर्नमेंट को। वन्य प्राणी सप्ताह प्रतिवर्ष कब से कब तक मनाया जाता है? तो अक्टूबर में मनाया जाता है। आप अगर स्कूल में कभी पढ़ाते हो या पढ़े हो तो आपने देखा होगा कि हम वहाँ पे वाइल्ड लाइफ वीक मनाते हैं। हरित गृह प्रभाव किस गैस के अधिक मात्रा में होने से बढ़ता है? तो carbon dioxide, green house gas effect जिसको हम बोलते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा हम देख रहे हैं दिन प्रतिदिन हमारे आ, किस पे, पृथ्वी पर बढ़ रही है, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। ताजमहल बंदरगाह बंदरग बदरंग क्यों हो रहा है? मतलब ये इसका जो येलो कलर है वो क्यों हो रहा है इस पर? तो अम्लीय वर्षा के कारण, ठीक है, सलाइन जो रेन होती है हल्का, उसकी वजह से हो रहा है ये। अंटार्कटिका जाने वाले प्रथम भारतीय दल के प्रभारी थे डॉक्टर एस जे कासिम, तो आप इसको याद रख सकते हो, ठीक है। डॉक्टर अब्दुल कलाम हमारे भारत के एक बहुत ही इंस्पिरेशन, युवाओं के लिए इंस्पिरेशन एक व्यक्ति रहे हैं डॉक्टर अब्दुल कलाम। डॉक्टर ओमिर ओमिर भाभा जहांगीर जो कि हमारे वैज्ञानिक थे और रॉकेट साइंस का पितामह कहा जाता है इनको। रॉकेट साइंस में इन्होंने ही शुरुआत करी थी, बाद में अब्दुल कलाम ने उसे आगे बढ़ाया था। डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर, आगे देखते हैं।
तो यहाँ तक हमने कर लिया फ्रेंड्स। अब हम इसमें करेंगे क्वेश्चन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा संघनन नहीं है? संघनन ओस, कोहरा, धुआं, पाला, मेघ, वर्षा, तो धुआं, ठीक है, ये संघनन नहीं है। निम्नलिखित में से उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कौन सा है? कर्क रेखा से मकर रेखा के बीच में, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में। इक्वेटर जो हम जीरो डिग्री अक्षांश रेखा होती है, ठीक है, इक्वेटर जीरो डिग्री अक्षांश रेखा जिसको भूमध्य रेखा कहते हैं, उसके तेईस डिग्री उत्तर और तेईस डिग्री साउथ की तरफ ये कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का क्षेत्र उष्णकटिबंधीय क्षेत्र होता है और यहीं पर सूरज की सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ पे है? रामनगर, नैनीताल डिस्ट्रिक्ट्स में। और नैनीताल में नौ ताल हैं, भीमताल, नैनीताल इत्यादि ताल हैं, तो इसके लिए इसका नाम नैनीताल पड़ा है। सुंदरवन कहाँ है? गंगा और ब्रह्मपुत्र डेल्टा में। डेल्टा वह स्थान है जहाँ पर नदी किसमें, सागर में मिलने जा रही होती है, तो उससे पहले एक डेल्टा का निर्माण होता है। और सुंदरवन का नाम सुंदरी नामक प्रजाति के आधार पर एक वृक्ष की प्रजाति है, ठीक है, ए स्पीसीज ऑफ प्लांट सुंदरी, ठीक है, उसी के आधार पर इसका नाम सुंदरवन पड़ा है। और रॉयल बंगाल टाइगर के लिए फेमस है। तो डेढ़ सौ क्वेश्चन हम कर चुके हैं, पचास क्वेश्चन नेक्स्ट सीरीज़ में करेंगे। और इस तरह से फ्रेंड्स हम Geography को कम कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे और साथ में आप इनको प्रैक्टिस कर सकते हो, कितना भी पढ़ाई कर लो लेकिन प्रैक्टिस करना ज़रूरी है क्वेश्चन की, एमसीक्यू की। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आपको जय हिंद, जय भारत।